हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं gearbox के जनरल मेंटेनेंस के बारे में। चाहे वो सिंगल स्टेज gearbox हो, चाहे वो मल्टी स्टेज gearbox हो, gearbox की जो मेंटेनेंस होती है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। gearbox के बेसिक पार्ट्स के बारे में जानेंगे और उसके जनरल मेंटेनेंस में क्या होता है ये जानेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। gearbox के मेंटेनेंस के बारे में बात करने से पहले हम शॉर्ट में डिस्कस कर लेते हैं कि आखिर gearbox क्या होता है और gearbox का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है, gearbox ka kya kaam hai. तो gearbox एक मैकेनिकल इक्विपमेंट है जिसका यूज़ हमेशा मोटर के साथ में किया जाता है। gearbox का मेन काम होता है स्पीड रिडक्शन, जबकि टॉर्क इंक्रीज कर देता है gearbox. gearbox को हमेशा मोटर के साथ यूज़ किया जाता है क्योंकि मोटर का जो आउटपुट होता है, मोटर का आउटपुट हाई स्पीड होता है और हाई स्पीड जहां होता है वहां पे हमें टॉर्क कम मिलता है। तो हमें किसी भी मशीन और इक्विपमेंट को चलाने के लिए हाई टॉर्क की आवश्यकता होती है। हाई टॉर्क होने की वजह से वहां पर हाई लोड लिया जा सकता है। तो मोटर क्या करता है, gearbox क्या करता है, आपके मोटर के हाई स्पीड को लो स्पीड में कन्वर्ट कर देता है, जिसकी वजह से वहाँ पर हमें हाई टॉर्क मिलता है और हम बड़े से बड़े इक्विपमेंट को चला सकते हैं कम पावर से। इसीलिए gearbox का यूज़ किया जाता है। तो आप समझ गए होंगे, gearbox सिंगल स्टेज भी हो सकता है, gearbox मल्टी स्टेज भी हो सकता है। सिंगल स्टेज gearbox का गियर रेशियो कम होता है in comparison multi stage gear box. Multi stage gear box का गियर रेशियो ज़्यादा होता है। अब बात कर लेते हैं gearbox maintenance के बारे में। यहाँ पर worm and wheel gear box आपको दिख रहा है, मैं इसको ओपन कंडीशन में दिखाऊंगा। gearbox में दो ही चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक होता है उसका बेयरिंग। तो gearbox में mostly taper roller bearing use होता है। बेयरिंग को चेक किया जाता है कि बेयरिंग सही कंडीशन में है कि नहीं। अगर बेयरिंग सही कंडीशन में नहीं है तो बेयरिंग चेंज कर दिया जाता है। और इसके साथ ही gearbox के ऑयल सील को भी चेक किया जाता है। रनिंग कंडीशन में अगर gearbox से ऑयल लीकेज हो रहा है, इसका मतलब ये है कि उसका ऑयल सील फट चुका है, ऑयल सील डैमेज हो चुका है, तो ऑयल सील को चेंज कर दिया जाता है। ऑयल सील शाफ्ट के और केसिंग के बीच में लगता है और gearbox से ऑयल को लीकेज होने नहीं देता है। gearbox में प्रॉपर ल्यूब्रिकेशन हो, इसके लिए ज़रूरी है कि उस gearbox का ऑयल सील सही होना चाहिए। अगर ऑयल सील कटा होगा तो ऑयल लीकेज होगा। यह आपका worm and wheel type of gear box. इसमें एक स्टेज में स्पीड रिडक्शन होता है। इस पे एक ये देखिए आप सामने जो देख रहे हैं, ये इसका कवर है जिस पे बोल्ट्स लगे हुए हैं। वहाँ से इसको खोला जा सकता है और खोल करके इसके अंदर के जो व्हील है Worm and wheel gear box है ये, जिसमें व्हील को निकाला जा सकता है इस साइड से। आपको मैं खुला हुआ gearbox अभी दिखाने वाला हूँ, जस्ट ओपन करने के बाद में। ये आपका gearbox है, इसको कवर खुल गया है और यहाँ से हमने व्हील को निकाल लिया है। निकालने के बाद हमने उसके दोनों बेयरिंग्स को चेक किए हैं और यहाँ पर से इसका वॉर्म शाफ्ट डला होता है, जो कि इनपुट शाफ्ट होता है। वॉर्म शाफ्ट का भी दोनों साइड में ऑयल सील लगता है और दोनों साइड में बेयरिंग लगता है। ये है आपका वॉर्म शाफ्ट है, इस पे देख लीजिए दोनों साइड बेयरिंग लगा हुआ है, है ना। ये दोनों साइड बेयरिंग्स है, ये एक बेयरिंग है, एक नीचे बेयरिंग है। बेयरिंग्स को हम चेक करेंगे, अगर बेयरिंग सही नहीं रहेगा तो बेयरिंग को चेंज कर देंगे और इसके साथ साथ में हम फिट करने के समय में इसमें ऑयल सेल सील भी रिप्लेस कर देंगे। ये है इसका वॉर्म व्हील। आप देख सकते हैं वॉर्म व्हील में भी दोनों साइड बेयरिंग्स लगे हुए हैं, एक यहाँ पे ऊपर लगा हुआ है, एक यहाँ पे नीचे लगा हुआ है। इन दोनों को भी चेक कर लेंगे और इसके साथ ही सारे टिथ को अच्छे से देख लेंगे कि कहीं टिथ वियर तो नहीं हुआ है। अगर टिथ वियर होगा तो व्हील भी चेंज कर देंगे जिसपे टिथ लगा हुआ है। और वॉर्म शाफ्ट का अगर टिथ अगर वियर हो गया है तो हमको वॉर्म शाफ्ट को पूरा चेंज करना पड़ता है।
तो दोस्तों ये वीडियो था हमारा gearbox maintenance के ऊपर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।